क्या आप ऐसे बॉन्ड में कभी भी इन्वेस्ट करोगे जिसका पैसा आपको कभी वापस ना मिले और कंपनी अगर चाहे तो टफ टाइम्स में इंटरेस्ट पेमेंट्स को बंद करके आपके बॉन्ड को खत्म कर दे? These are called AT1 bonds. Yes Bank ने इशू करे थे एंड 2020 में जब बैंक डूब रहा था तब 8,500 करोड़ के AT1 bonds को yes bank ने राइट ऑफ कर दिया। इन्वेस्टर भी अब कुछ नहीं बोल सकते क्योंकि ये तो लीगल है, इनफैक्ट RBI ने करवाया था। बट करीब 700 रिटेल इन्वेस्टर्स का 160 करोड़ रुपया इन बॉन्ड्स में लगा था। ऐसे लोग जिन्हें बिल्कुल आइडिया नहीं था कि AT1 bonds क्या होते हैं। Yes bank के रिलेशनशिप मैनेजर्स ने इनको झूठे सपने दिखाकर ये बॉन्ड्स बेचे थे। Investors like Amit Awasthi's father, जिन्होंने 1.5 करोड़ रुपए इसमें डाले एंड अमित ने 3 सालों तक अपने फादर से यह बात छुपाई कि उनका पूरा पैसा डूब चुका है क्योंकि अमित को डर था कि उन्हें हार्ट अटैक ना आ जाए। अशोक त्यागी जी ने भी 1 करोड़ प्लस का अमाउंट डाला था और जब उनको अपनी बेटी के इलाज के लिए पैसा चाहिए था तब नहीं मिला। Unfortunately she died last year. Saurabh and Nimish ने लड़ने का फैसला किया। देश भर से AT1 bond holders को ढूंढ कर निकाला, एसोसिएशन बनाया, 25 लाख रुपए जोड़े और केस लड़ा। बट उन्हें अभी तक मिस सेलिंग का कोई इंसाफ नहीं मिला है। सिर्फ एक एक्नॉलेजमेंट आया है चीफ जस्टिस से कि हम ट्राई करेंगे आपके लिए कोई सॉल्यूशन निकालने का। एक ट्वीट कर रहा हूं, जस्टिस फॉर AT1 holders, आप रीट्वीट कर दो, क्या पता ज्यादा बात होने से they might try harder. Tweet मिलेगा टॉप कमेंट में।